Hello students of eighth class, आज हम इस वीडियो में करेंगे chapter number 2 linear equations in one variable exercise 2.2। पिछली वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 1 टू 5 किया है हमने। अब इस वीडियो में हम करेंगे question number 6 to question number 11। Now let's start with question number 6। Now question number 6 is three consecutive integers add up to 51. What are these integers? अब सबसे पहले कंसेक्यूटिव इंटीजर्स कौन से हैं ये समझेंगे हम। नाउ अब यहाँ पे देखो मैंने इंटीजर्स लिखे हैं 0 1 2 so on, minus one minus two minus three so on. Now अब कंसेक्यूटिव इंटीजर्स का क्या मीनिंग होता है कि हमने साथ साथ वाले तीन इंटीजर्स लेने हैं। जैसे ये तीनों कंसेक्यूटिव होंगे 1 2 3 0 1 2, ये तीनों कंसेक्यूटिव मीन्स होता है साथ साथ वाले, बिल्कुल साथ साथ वाले इंटीजर्स लेने हैं। ये तीनों कंसेक्यूटिव भी हो सकते हैं, ये तीनों भी हो सकते हैं। यानी कि हमने तीन कंसेक्यूटिव इंटीजर्स लेने हैं कोई भी। अब हमें पता नहीं है कि कौन कौन से हैं वो। अब हमने क्या करना है, सबसे पहले कंसेक्यूटिव इंटीजर्स को सपोज कर लेना है। नाउ अब हम देखो मैंने क्या लेट किया, let the three consecutive integers be x. एक एक्स ले लिया तो उससे नेक्स्ट वाला होएगा एक एक्स प्लस वन, और उससे नेक्स्ट वाला क्या होएगा, फिर इसमें वन ऐड हो जाएगा, यानी कि एक्स प्लस टू हो जाएगा। नाउ अब क्या गिवन क्या है, थ्री कंसेक्यूटिव इंटीजर्स, तीन कंसेक्यूटिव इंटीजर्स हैं, दे एड अप, यानी कि इनको ऐड करने पे क्या बन रहा है 51। यानी कि मैंने क्या किया, इन तीनों को ऐड कर दिया, x plus x plus one plus x plus two is equal to fifty one, add होके क्या है 51 बन गया। Now x plus x plus x कितनी बारी ऐड हो रहा है, एक्स थ्री टाइम्स, यानी कि थ्री एक्स आ गया, plus one plus two three is equal to fifty one. Now next three उधर चला जाएगा राइट हैंड साइड में, माइनस हो जाएगा, that becomes 48। It means x की वैल्यू मेरे पास यहाँ पे क्या आ गई 16, ये एक्स की वैल्यू है। इट मीन्स वन नंबर मेरे पास क्या आ गया। अब हमें क्या है, जो चीज मैंने सपोज की है, जो फाइंड आउट करनी है, यहाँ पे ये नहीं कि एक्स निकाल के क्वेश्चन को फिनिश कर देना, नो, हमने तीनों इंटीजर्स निकालने हैं ना, एक्स भी, एक्स प्लस वन और एक्स प्लस टू भी निकालने हैं। इट मीन्स एक्स तो मेरा सीधा निकला एक नंबर, इट मीन्स दूसरा नंबर क्या होएगा एक्स प्लस वन, वो कितना हो जाएगा 17, और तीसरा नंबर है एक्स प्लस टू, वो क्या हो जाएगा that is x plus two, it means वो नंबर क्या हो जाएगा 18। नाउ ये तीनों नंबर्स क्या है, हमारा आंसर आ गया। Now come to question number 7। Now question number 7 is the sum of three consecutive multiples of 8 is 888, find the multiples. अब यहाँ पे तीन कंसेक्यूटिव मल्टीपल्स लेने हैं, किसके लेने हैं, 8 के लेने हैं। अब इसके लिए एक चीज समझेंगे आप, 8 के मल्टीपल्स को आप देखो, 8 का टेबल लिख लो, मल्टीपल मीन्स 8, 8 टू ज़ा सिक्सटीन, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, यहाँ पे टेबल लिखा मैंने। नाउ 16 का क्या मीनिंग है, 8 into two, 8 means 8 into 1, ट्वेंटी फोर क्या है? Eight into three eight into four eight into five यानी कि इसको हम सभी को लिख सकते हैं एट इंटू एक्स क्योंकि यहाँ पे देखो ना एक्स क्या है? वन है इस केस में। एट इंटू एक्स इसको एट एक्स लिख लेंगे। यानी कि x की वैल्यू इसमें वन है, एट टू हो जाएगा तो एट टू ज़ा सिक्सटीन, थ्री हो जाएगा x तो एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर फोर हो जाएगा तो एट फोर ज़ा थर्टी टू। यानी कि मल्टीपल्स को हम किस फॉर्म में लिखते हैं? जिसका भी मल्टीपल है, टू का है तो टू एक्स, थ्री का है तो थ्री एक्स, फोर का है तो फोर एक्स, यहाँ पे एट है तो एट एक्स होएगा, राइट। अब हमने थ्री कंजक्टिव लेने हैं। अगर एट एक है, एक मल्टीपल जो है मैंने वो लिया एट एक्स, तो दूसरा क्या होएगा? Eight into x plus one, x की जगह एक्स प्लस वन आ जाएगा, और तीसरा क्या होएगा? Eight into x plus two. अब ये एट है सभी के साथ मल्टीप्लाई होएगा यहाँ पे। देखो यहाँ पे मैंने लिखा है let the three consecutive multiples of eight be eight, eight into x plus one, eight into x plus two. It means यहाँ पे देखो दो टर्म्स हैं जो एट है, दोनों के साथ मल्टीप्लाई करना है। जब भी आपके पास एक से ज़्यादा टर्म हो हमेशा ब्रैकेट लेके ही आपने क्वेश्चन स्टार्ट करना है और बाहर जो भी नंबर है यहाँ पे कांस्टेंट उसको दोनों के साथ मल्टीप्लाई करना है। यानी कि ये इसके साथ भी होएगा और इसके साथ भी। It means ये बन गया एट एक्स प्लस एट और यहाँ पे ये बन गया eight x plus eight two ज़ा सिक्सटीन। It means ये तीनों कंजक्टिव मल्टीपल्स निकले हैं। अब तीनों को टोटल करके किसके इक्वल कर देना है? ट्रिपल एट, यानी कि इन तीनों का टोटल आप ट्रिपल एट के इक्वल करो, वहां से आपका क्या आ जाएगा? एक्स निकल आएगा। अब आपने तीनों मल्टीपल्स फाइंड आउट करने हैं, it means आपने eight x, eight x plus eight और एट एक्स प्लस सिक्सटीन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। नाउ ये क्वेश्चन आपने खुद करना है, बिल्कुल जैसे प्रीवियस क्वेश्चन किया है सेम वैसे ही है, और मैंने हिंट भी प्रोवाइड कर दिया आपको। Now come to question number eight. Question number eight is three consecutive integers are such that when they are taken in increasing order and multiplied by 2, 3 and 4 respectively, they add up to 74. Find these number. अब यहाँ पे भी सबसे पहले मैंने तीन कंसेक्यूटिव इंटीजर्स लेने हैं और उनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिया, ठीक है। अब तीन कंसेक्यूटिव इंटीजर्स हमने पहले क्वेश्चन में भी लिए थे, कौन कौन से थे? X, x plus one and x plus two. Now अब यहाँ से देखो क्या करना है, मल्टीप्लाइड बाय, इनको लेके तीनों कंसेक्यूटिव इंटीजर्स को हमने मल्टीप्लाई करना है किसके साथ? टू, थ्री एंड फोर, यानी कि पहले को टू के साथ, दूसरे को थ्री के साथ, तीसरे को फोर के साथ। देखो मैंने मल्टीप्लाई कर दिया इसको, ये बन जाएगा टू एक्स, दो टर्म्स हैं, ब्रैकेट लगाओगे थ्री इंटू एक्स प्लस वन, इसको करना है फोर के साथ, four into x plus two. It means अब जो तीनों इंटीजर्स हैं कंसेक्यूटिव जो लिए थे वो किस में कन्वर्ट हो गए? Two x, three x plus three, four x plus four two ज़ा एट, ये तीनों बन गए। देखो यही लिखा है, and multiplied by two, three and four respectively, they add up. अब जो ये नंबर्स बने हैं हमारे पास, ये ऐड होके क्या बन रहा है? Seventy four. अब इनको देखो मैंने ऐड कर लिया, अब देखो तीनों को ऐड कर लिया, ऐड करके तीनों को क्या बन रहा है 74। यहाँ से देखो मेरी एक्स की वैल्यू आ जाएगी। अब फाइंड दीज नंबर्स, अब हमने ये तीनों कंजक्टिव नंबर्स फाइंड आउट करने थे। यहाँ पे ये नहीं है कि मल्टीप्लाई करने के बाद जो नंबर्स बने हैं उनको नहीं बोला उन्होंने, फाइंड द नंबर्स, जो आपने ऊपर इंटीजर्स लिए हैं यही नंबर्स फाइंड आउट करने हैं, यानी कि हमने एक्स, एक्स प्लस वन और x plus two find out करना है। अब देखो एक्स पता लग गया, एक्स पता लग गया तो एक्स प्लस वन क्या हो जाएगा एट, एक्स प्लस टू क्या हो जाएगा nine. This is your answer. Now come to question number 9. Question number 9 is the ages of Rahul and Harun are in the ratio 5 ratio 7. 4 years later, the sum of their ages will be 56 years. What are their present ages? Now, जब भी देखो इस टाइप का क्वेश्चन आएगा रेशियो वाला, सबसे पहले देखो हम एक चीज समझेंगे यहाँ पे। अब रेशियो गिवन है हमें five ratio seven, it means उसको हम लिख सकते हैं फाइव अपॉन सेवन। अब कई स्टूडेंट सोचते हैं कि राहुल की एज 5 है, हरुण की एज 7 है। नो, अब देखो अगर मैंने यहाँ पे लिख लिया टेन अपॉन फोर्टीन, ठीक है, या मैं लिख लूँ, अ, twenty one, fifteen upon twenty one लिख लिया, ठीक है। अब देखो जब आप इसको कैंसिल करोगे, लोएस्ट टर्म में लिखोगे फाइव टू ज़ा टेन, टू फाइव ज़ा टेन, सॉरी टू पे जाएगा सेवन, और यहाँ पे थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन। अब देखो इन दोनों नंबर्स की रेशो भी तो फाइव अपॉन सेवन आ रही है, ये जो तो मैंने लिखे। नाउ इट मीन्स उसकी एज राहुल की 10 भी तो हो सकती है, हारून की 14 भी हो सकती है। आप कभी भी रेशो वाले क्वेश्चन को इस फॉर्म में लिखोगे। अब देखो ये तो लोएस्ट फ्रैक्शन में ही था ऑलरेडी, आपने ये नहीं समझना कि हारून की और राहुल की एज ये वाली होएगी, नो, उनकी एज 10 और 14 भी हो सकती है, 15 और 21 भी हो सकती है। मैंने इसको देखो 2 के साथ मल्टीप्लाई करके ये बना दिया, फाइव टू ज़ा टेन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, थ्री के साथ मल्टीप्लाई किया, 4 के साथ, 5 के साथ, सो ऑन, कई सारी रेशियोज बन जाएंगी। बट यहाँ पे देखो दोनों का फाइव अपॉन सेवन बन रहा है, इट मीन्स यहाँ पे कोई एक कॉमन नंबर है जिसके साथ इनकी एज मल्टीप्लाई हो रही है, ठीक है। 10 भी हो सकती है, अगर 10 के साथ हो रही है तो 2 रेशो होएगी जिसके साथ ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं दोनों। अगर 15 और 21 है तो it means 3 common ratio होएगी दोनों की। सो वो कॉमन रेशो सबसे पहले आपने ले लेनी है। रेशो वाले जब भी क्वेश्चंस आएंगे, एक्स सपोज आपने ऐसे करना है, देखो let the common ratio be, common ratio मैंने कौन सी ले ली, x. Now it means Rahul की एज क्या होएगी, 5 इंटू सम एक्स, फाइव एक्स ले लिया। और हरुण दूसरे नंबर पे लिखा है, हरुण की एज कितनी होएगी, सेवन एक्स। नाउ अब देखो ये स्टार्टिंग वाला मेन क्वेश्चन है यहाँ पे।
Now four years later the sum of their ages will be 56 years. अब कई बच्चों को यहाँ नहीं पता लगता कि लेटर में ऐड करना है फोर इयर्स को या सब्ट्रैक्ट करना है। अब देखो उनकी प्रेजेंट एज आर प्रेजेंट की बात की है कि उनकी प्रेजेंट एज इस रेशो में है। अब यहाँ पे देखो विल लगा है, इट मीन्स फ्यूचर में चार साल बाद उनकी एज का टोटल है, sum of their ages, age का टोटल कितना है 56 इयर्स। अब देखो हमने प्रेजेंट एज ये वाली ली है, अब वो चार साल बाद एज का सम करना है। कई स्टूडेंट्स इन दोनों को ही सम अप करके 56 कर देते हैं, नो दैट्स रॉन्ग, क्योंकि ये प्रेजेंट एज है। अब चार साल बाद उनकी एज कितनी होएगी, फाइव एक्स में फोर ऐड ऐड अप हो जाएगा और हरुण की एज में यहाँ पे भी सेवन एक्स प्लस फोर हो जाएगा ऐड। नाउ अब देखो ये कंडीशन लगानी है, अब चार साल बाद उनकी एज का सम यानी कि इन दोनों का सम मिलके कितना बन रहा है 56 इयर्स। नाउ इन दोनों को ऐड अप करके हमने इक्वल टू 56 करना है, यहाँ पे इन दोनों को नहीं करना, ठीक है, ये पॉइंट यहाँ पे नोट करने वाला है। नाउ इन दोनों को ऐड करके 56 आ गया। अब यहाँ से rest of the calculation part is very easy, now you can do it yourself. X की वैल्यू मेरी यहाँ पे क्या आ गई फोर, इट मीन्स मैंने निकालना क्या था, राहुल की एज और हरुण की एज, एक्स थोड़ा निकालना था हमने सिंपली। नाउ राहुल की एज क्या है फाइव एक्स, एक्स की वैल्यू पुट करो यहाँ पे फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, और हरुण की एज कितनी है सेवन एक्स, सेवन फोर ज़ा twenty eight. Now this is your answer, twenty and twenty eight is your answer. Now next come to the question number ten. Now question number ten is the number of boys and girls in a class are in the ratio of seven ratio five. Now the number of boys is 8 more than the number of girls. What is the total class strength? यानी कि क्लास में टोटल बच्चे फाइंड आउट करने हैं। ये क्वेश्चन आपने खुद करना है, मैं हिंट दे रही हूँ इसका। अब देखो बॉयज और गर्ल्स दिए हुए हैं इस रेशो में, बॉयज को कितना ले लोगे आप, बॉयज को लेके चलोगे seven x, x be the common ratio, and girls कितनी लेके चलोगे five x. It mean seven x boys हैं और फाइव एक्स गर्ल्स हैं। अब क्या गिवन है, द नंबर ऑफ बॉयज। अब जो बॉयज हैं, बॉयज हमारे पास कितने हैं, the number of boys are, यानी कि बॉयज कितने थे seven x, seven x is equal to eight more than number of girls, यानी कि जितनी गर्ल्स हैं उससे एट ज्यादा हैं। देखो यही लाइन है, the number of boys is eight more than number of girls, जितनी नंबर ऑफ गर्ल्स हैं उससे एट ज्यादा हैं, यानी कि ये इक्वेशन बन जाएगी। What is the total strength, total strength निकालनी है, यानी कि सेवन एक्स बॉयज हो गए, फाइव एक्स गर्ल्स होगी, एक्स की वैल्यू तो यहाँ से निकल आई है आपकी, एक्स की वैल्यू निकाल के बॉयज और गर्ल्स निकाल लोगे। अब क्लास में स्ट्रेंथ कितनी होगी टोटल, बॉयज और गर्ल्स ये जो निकलेंगे आप उसको ऐड अप कर लोगे, यानी कि seven x plus five x जितना भी निकलेगा आपका ये, आप उन दोनों को ऐड करके आपका क्या होएगा वो आंसर होएगा। नाउ ये क्वेश्चन आपने खुद चेक करना। नाउ क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, question number eleven is Bachung's father is 26 years younger than Bachung's grandfather and 29 years older than Bachung. अब देखो बैचुंग एक लड़का है, उसके जो फादर हैं वो क्या है, 26 इयर्स यंगर, छोटे हैं किससे, उसके ग्रैंडफादर से। यानी कि यहाँ पे हैं बैचुंग के फादर, बैचुंग फादर, यहाँ पे क्या है, बैचुंग खुद है, बैचुंग नेक्स्ट जनरेशन होगी, मैंने उसको आगे शो किया है। बैचुंग ग्रैंडफादर, यहाँ पे उसके फादर जो है पिछली जनरेशन के हैं। अब देखो इनके साथ कंपैरिजन किया है, बैचुंग के ग्रैंडफादर जो क्या हैं 26 इयर्स यंगर देन बैचुंग्स ग्रैंडफादर, यानी कि यंगर मीन्स छोटे हैं, यानी कि बैचुंग के फादर क्या हैं, उसके ग्रैंडफादर से क्या हैं, 26 इयर्स छोटे हैं ग्रैंडफादर से, and 29 years older than Bachung, और बैचुंग से क्या है, बड़े हैं, कितने इयर्स, 29 इयर्स। उसके फादर जो हैं बैचुंग के, बैचुंग से तो बड़े ही होंगे, कितने इयर्स बड़े हैं, 29 इयर्स बड़े हैं। अब अगर मैंने बैचुंग के फादर की एज कितनी ले ली, मैंने एक्स ले ली, देखो सबसे पहले let the age of Bachung father be x. अब उसके दादाजी की एज कितनी होएगी, 26 इयर्स ज़्यादा ही होएगी। देखो उसके पापा अगर 26 इयर्स छोटे हैं तो दादाजी 26 इयर्स बड़े हैं, एक ही बात है ना, यहाँ चाहे ऐसे कह लो, यानी कि एक्स प्लस 26 हो गया। और जो बैचुंग है वो क्या है, बैचुंग क्या है, उसके पापा जो है 29 इयर्स क्या है, बड़े हैं बैचुंग से, ठीक है। It means Baichung जो है अपने पापा से क्या है, 29 इयर्स छोटा होएगा। It means अगर फादर की एज एक्स है तो बैचुंग की एज क्या है, एक्स माइनस ट्वेंटी नाइन होएगी, राइट। अब the sum of all the ages, अब उनकी तीनों की एजेस का ऑल दी थ्री किसके इक्वल है, 135। It means इन तीनों की age x plus x plus twenty six plus x minus twenty nine, यानी कि तीनों की एज का टोटल कितना है, 135। बस बाकी तो कैलकुलेशन ही रह गई। अब now x plus x plus x is three x plus twenty six minus twenty nine, यहाँ से ये कैलकुलेशन की कितना आ गया, minus three. Now minus three right hand side में जाएगा, ऐड, एड अप हो जाएगा प्लस थ्री, यहाँ से मेरी एक्स की वैल्यू निकल आई। अब हमने क्या निकालनी थी, what is the age of each of them, हर एक की एज कितनी है, यानी कि बैचुंग के फादर की भी निकालनी थी, देखो यहाँ पे उनके फादर की भी एज निकालनी थी और ग्रैंडफादर की एज कितनी थी, एक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स, यहाँ पे मैंने एक्स की वैल्यू पुट डाउन कर दी, कितनी आ गई, 72 ईयर्स है। और बैचुंग की एज कितनी है, 46 में से 46 में से 29 माइनस कर दिया, it means 17 है उनकी एज। नाउ इस वीडियो में हम सिर्फ क्वेश्चन नंबर 11 तक डिस्कस करेंगे। Now next video में 16 तक जो क्वेश्चंस रह गए हैं वो वाले सारे क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे। Now thanks to all the students for watching my video.